सभी को नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel come with nature में। और आज हम बात करने वाले हैं Adaniam पर। और ये Adaniam जो देख रहे हो आप, इस पे इतने सुंदर फूल आ रहे हैं, जो मैरून कलर होता है ना, डार्क मैरून, उसमें, और बहुत अच्छा लगता है। ये रेगिस्तानी प्लांट है और वेल ड्रेन सॉइल में चलने वाला प्लांट है। और ये तो खैर बहुत मतलब जब गर्मी स्टार्ट हुई थी, गर्मियों का प्लांट है, जब गर्मियाँ स्टार्ट हुई थी तब आए थे इसमें फ्लावर। और अभी आप जैसे अक्टूबर चल रहा है तो इसकी कटिंग वगैरह लगा सकते हो। सर्दियों में ये बहुत कम ग्रोथ करता है, यानी जैसे कि मैंने बताया रेगिस्तानी प्लांट है तो ये सर्दियों में रेस्टिंग टाइम होता है इसका, और गर्मियों में बहुत अच्छी अच्छी फ्लावरिंग करता है। Adaniam में बहुत सारे कलर आते हैं और देसी वैरायटी है ये, जैसे कि ये बड़े बड़े पत्तों वाला है तो इस ये देसी वैरायटी मिलेगी। सिंगल जो पेटल में जो फ्लावर आते हैं वो हैं इसके। और दूसरा जो मैंने स्टार्टिंग में दिखाया वो ग्राफ्टेड था ये वाला, तो इसको बाद में मैंने रिपोर्ट कर दिया था। तो इसको वेल ड्रेन सॉइल पसंद है और ज़्यादा हम इसकी हमें Care करनी नहीं पड़ती क्योंकि ये थोड़ी सी मिट्टी में चल जाता है। और अगर ज़्यादा बड़े पोट में लगाया तो ये फिर इसकी जड़ें बहुत ज़्यादा फैल जाएंगी। आप छोटा पोट लीजिए आप इसको जब भी लगाओ। और दूसरा इसका जो कोडेक्स होता है, यानी कोडेक्स होता है ये इसका नीचे तना वाला हिस्सा बोलते हैं इसको ये, तो इसको अगर मोटा रहेगा ये तो ये प्लांट बहुत अच्छा लगता है। और अगर इसका कोडेक्स मोटा नहीं होगा तो ये क्या होगा कि ऊपर की तरफ इसकी ब्रांचें हैं वो बहुत लंबी लंबी हो जाएंगी, जो देखने में अच्छी नहीं लगती। जैसे कि मेरे पास ये है, ये इसका ग्राफ्टेड एरिया ख़राब हो गया था तो साइडों में से इसकी ब्रांच निकल आई और वो इतनी लंबी लंबी हो गई तो कि ज़्यादा वजन की वजह से टूटने भी लग जाता है प्लांट। तो ये मैं आप सभी को सजेस्ट करूँ कि जब भी आप Adaniam लो तो उसकी कटिंग करते रहना ताकि वो नीचे से बूशी बनता रहे और उसका जो कोडेक्स है वो मोटा बने, ताकि वो प्लांट भी दिखने में अच्छा लगे। बात करते हैं अब इसकी सोयल की। तो सोयल इसको चाहिए बिल्कुल वेल ड्रेन, और वेल ड्रेन सोयल में बहुत अच्छा चलता है और बहुत कम पानी चाहिए होता है इसको। तो मैंने इसको जैसे आज पानी दिया है तो उस वजह से गीली मिट्टी दिख रही है, नहीं बाकी ये सूखा ही रहता है। और ये जो मेरा प्लांट है ये देखो, यहाँ से मैं आपको दिखाती हूँ, यहाँ से इसके थोड़ी सी टहनी टूट गई थी अपने आप ही, वहीं से इसके जड़ें निकल आई। अब जड़ें निकल रही है, इसका मतलब सीधा सा यही है कि ये बहुत हार्डी प्लांट है, आसानी से लगने वाला प्लांट है। और यहाँ से ये प्लांट अपने आप शायद वज़न की वजह से लंबी टहनी हो रही थी उसकी वजह से टूटा है और वहाँ से ये रूट्स निकलनी शुरू हो गई है। तो मैं इसकी कटिंग लगा के आपको दिखाऊंगी। वीडियो को पूरा देखिए और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए लगाते हैं इसकी कटिंग्स को। और मैं आज ही कटिंग इसकी हटा के आज ही लगाऊंगी। बाकी आप Adaniam का क्या करें कि जैसे पहले कटिंग आप ले लें इसकी, दो तीन दिन उसे सूखने दें, फिर उसके बाद लगाएं। तो जैसे कि मैंने बताया, छोटा पॉट ले आप और उसमें बहुत सारे जो ये ड्रेनेज होल है ये होने चाहिए, जैसे मैंने देखो इस पॉट में कर रखे हैं। और नीचे मैं एक कपड़ा लगा दूंगी ताकि जो सोयल है वो जब हम पानी दें तो उसके साथ बहे ना, कपड़ा उसे रोक लेगा और जो हमारी सोयल है वो पानी के बहाव के साथ बहेगी नहीं। और अब बात करें इसकी सोयल मीडिया की, तो सोयल लेनी है हमें, एक हिस्सा इसमें खाद लेना है, एक हिस्सा हमें रिवर सैंड लेनी है, एक हिस्सा जो गार्डन सोयल होती है वो लेनी है, और एक हिस्सा इसमें ये मोटे वाली जो बजरी होती है, यानी हमारे यहाँ पे तो इसको रोड़ी बोलते हैं, आपके यहाँ शायद कुछ और बोलते होंगे, ये मोटे मोटे जो कंकर से दिख रहे हैं ना, इसको रोड़ी बोलते हैं, ये लिया है मैंने। तो इससे क्या होगा कि जो हमारा जो सोयल मीडिया है Adaniam के लिए परफेक्ट है। अगर आपका प्लांट मैच्योर है तो आप खाद की मात्रा ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, और अगर आपका प्लांट छोटा है या फिर आप कटिंग लगा रहे हैं तो आप खाद की मात्रा कम कर लीजिए बस, बाकी मीडिया यही रखिए, इसमें आपका जो प्लांट है वो अच्छे से चलेगा। दूसरा जो मैं यूज़ करती हूँ, कोई भी कटिंग लगाती हूँ तो मैं या तो हल्दी पाउडर यूज़ करती हूँ या फिर दालचीनी पाउडर यूज़ करती हूँ। तो मैं जैसे अब मेरी ये जो प्लांट है इसमें वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन इसकी सोयल में फंगस की वजह से इसकी जड़ें ख़राब होने लग जाती हैं। तो आप हल्दी जो होती है सभी के घरों में होती है, उसकी इस तरह से दो चुटकी भर के और अपने जो सोयल है उसमें मिला लें अच्छे से, चाहे पोट में डाल के मिला लें चाहे वैसे मिला लें, किसी भी तरह से जैसे आपको कंफर्टेबल लगे। तो इस तरह से मैं इसको यूज़ करती हूँ। और जब मैं कटिंग लगाती हूँ तो भी मैं जो हल्दी का जो पानी बना के और उसको यूज़ करती हूँ, तो वो भी मैं दिखाऊँगी आपको इसमें। तो सबसे पहले तो इसकी कटिंग लेना देखते हैं। तो ये कटिंग मैं यहाँ से इसलिए ले रही हूँ, एक तो ये कट गई है यहाँ से, दूसरा मुझे इसको वैसे भी लेना ही था क्योंकि ये बहुत बड़ी बड़ी हो रही थी। तो आप कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं, जैसे मैं अभी ब्लेड से ले रही हूँ, मेरा स्केटियर ख़राब है, तो ये आप अच्छे से सैनिटाइज़ कर लें जब भी कोई भी कैंची वगैरह लें तो भी, या फिर कोई ब्लेड लें, या आपके पास स्केटियर है, यानी कुछ भी आप कटिंग के लिए यूज़ करते हैं ना, तो आप उसे सैनिटाइज़ ज़रूर कर लें, क्योंकि फिफ्टी टू एट्टी परसेंट हमारी प्रॉब्लम प्लांट की ना, जब हम कटिंग लेते हैं ना तो उसमें फंगस की वजह यही होती है कि हमारा जो इंस्ट्रूमेंट होता है वो अच्छे से सैनिटाइज़ हुआ नहीं होता। अगर सैनिटाइज़र नहीं है तो बाकी आप डिटॉल तो सबके घरों में होता ही है, उससे आप अच्छे से इसको साफ़ करके और फिर आप कटिंग ले सकते हो। तो कोई भी ख़राब हिस्सा है उसको भी कट कर दीजिए ताकि प्लांट में किसी तरह की प्रॉब्लम क्रिएट ना हो। बाकी Adaniam की दो तीन दिन पहले कटिंग काट के और रख दें और फिर उसके बाद लगाएं। मैं अभी हाथ के हाथ लगा रही हूँ क्योंकि थोड़ा टाइम की शॉर्टेज है मेरे पास से, वीडियो भी कई दिनों बाद आ रहा है आपके पास। तो इस तरह से हम इसकी कटिंग्स को लगा के और हम एक तरफ ऐसे रख देंगे जैसे उसको छेड़ना नहीं है। तो देखो ये जैसे ये पोर्शन है ना, इसको मैं शायद थोड़ा मुझे और काटना पड़ेगा यहाँ से, क्योंकि नीचे फिर जड़ें हैं ना वो थोड़ा ऊपर रह गई है, तो यहाँ से मैं इसको कट करके और फिर कंप्लीट दिखाती हूँ आपको। ये हो गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे कि हाफ टे टेबल टीस्पून जो होती है वो हल्दी का लेके और इसमें दो चम्मच पानी मिला लेंगे, दो या तीन चम्मच के आसपास। मैं ये यूज़ करती हूँ, मैंने कोई भी किसी तरह का रूटिंग हार्मोन यूज़ नहीं कर रखा, ना मैं कोई फंगीसाइड यूज़ करती हूँ, सारी घर की चीज़ें यूज़ करती हूँ। तो ये इसमें थोड़ा सा पानी मिला के और इसमें अपनी कटिंग्स को डिप करके अच्छे से, जैसे मैंने थोड़ी ली है, मैंने दो कटिंग लगानी है अभी तो, तो मैंने थोड़ा पानी लिया है, बाकी आप थोड़े ज़्यादा अगर कटिंग लगाओ तो थोड़ा ज़्यादा ले लो, अपने हिसाब से थोड़ा बहुत मेजरमेंट भी हो ही जाता है जब हम थोड़ी गार्डनिंग करने लग जाते हैं तब। तो इस तरह से इस पानी में डिप करके और हम अपनी कटिंग को लगा देंगे और कटिंग हमारी आसानी से लग जाएगी। Adaniam की कटिंग लगने में कोई दिक्कत नहीं होती। तो इस जो सॉइल मीडिया है इसमें हम पहले पानी डाल लेते हैं, क्योंकि जो प्लांट है वो मिट्टी है वो बिल्कुल सूखी पड़ी है। तो मैं इसको अच्छे से डिप कर लूँगी, क्योंकि चारों तरफ इस तरह हमें लगाना है। अभी ये डिप नहीं हो रही तो हम इसको इस तरह से लगा सकते हैं। लगभग दो इंच के आसपास तो आपको ज़रूर लगानी है, क्योंकि दो इंच कोई भी कटिंग लगाते हैं ना तो लगभग डेढ़ से दो इंच के आसपास जो कटिंग होती है वो मिट्टी के अंदर जानी चाहिए। पानी देने के बाद ना कभी भी डायरेक्ट सीधा प्रेस ना करें, कटिंग को लगा के उसको हिला डुलाए ना। आप किसी भी चीज़ से अच्छे से होल बना लें। जैसे अब ये मोटी कटिंग है तो मुझे इसका होल मोटा बनाना पड़ेगा, और अगर पतली है तो थोड़ा पतली बना ले। और फिर उसके बाद हमें इस जो कटिंग को है इसके अंदर आराम से डाल के और चारों तरफ मिट्टी लगा देनी है, क्योंकि हम इसको ज़्यादा हिलाए डुलाएंगे तो इसके जो छोटे छोटे टिश्यू होती है जहाँ से इसकी रूट्स वगैरह बनती है वो डैमेज होने के चांस हो जाते हैं।
तो इस तरह से हम कटिंग को लगा देंगे। और जो जो हमारा हल्दी का पानी है ना वो अब ये थोड़ी सी देखो हिल रही है क्योंकि मेरे एक हाथ में फ़ोन है तो उस वजह से थोड़ी प्रॉब्लम हो रही है। अभी ये जैसे थोड़ा पानी था तो डिप नहीं हो रहा, तो इसमें मैं क्या करूँगी, जो ये हल्दी का पानी है हमें ये इसके चारों तरफ लपेटना है, किसी भी तरह से लपेटें हम इसमें। तो और इसमें ये पानी जो बच जाता है ये भी चाहे हम इसमें डाल देंगे तो इससे भी ये आसानी से हमारी मिट्टी में जो है हल्दी का पानी मिल जाएगा। तो ये लग गई है हमारी कटिंग। अब हम इसमें पानी डाल के थोड़ा सा और, और हम इसको साइड में रख देंगे, ऐसी जगह रखेंगे जहाँ पे इस पे हाथ वगैरह ना लगे। दूसरा देखो ये मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे इस पे ये फ्लावर बढ़ाई हुई है तो इसको हम यहाँ से हटा देंगे, क्योंकि हमें अपने रूट्स निकलवानी है अपने प्लांट से। तो हम नहीं चाहते कि प्लांट की एनर्जी या तो इन पत्तों पे हो या फिर हमारे जो फ्लावर आ रहे हैं उन पे जाए। हमें इसकी पूरी एनर्जी रूट्स बनाने में लगानी है, तो उस वजह से हमें इसको हटाना है। मैंने अभी पिंच नहीं किया, मैं पिंच करूँगी इसको। और जो बचा हुआ पानी है वो भी हम ये तो अभी तो इसमें डाल दिए, बाकी अदर प्लांट में भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से हम कटिंग्स को लगाते हैं अपने Adaniam की। इसी तरह से आप किसी भी कटिंग को लगाइए और अपने अच्छे अच्छे प्लांट तैयार कर लीजिए। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर कीजिए, और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन का बटन है उसे दबा दीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन मिले। Thank you.